Welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है Aster DM health care limited का। और देखिए, इसका रिजल्ट आया था, उस रिजल्ट को भी हम लोग डिस्कस करेंगे, इसका टेक्निकल चार्ट देखेंगे और क्या प्राइस हमको मिल सकता है फ्यूचर में, वो सारी चीज़ें जो डिस्कस करेंगे। और before going to discuss all this things, मैं चाहूँगा जो लोग नए हैं इस चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और मुझे मोटिवेट करें ताकि मार्केट our में आपके लिए इस तरह के वीडियो जो है लेकर आता रहूँ। तो सबसे पहले हम लोग बात करें दोस्तों इसका फंडामेंटल, उसके बाद हम लोग न्यूज़ पे बात कर लेते हैं और उसका टेक्निकल चार्ट हम लोग देख लेते हैं। तो ये चीज़ें जो है स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ बता दूं कि Aster DM जो है आज के ट्रेडिंग सेशन में देखा जाए तो 11% से ज़्यादा का अपमूव दिखा चुका है। और देखिए ये चार्ट है और स्ट्रॉन्ग चार्ट जो है इसमें देखने को मिल रहा है। और यहीं पे इंट्रिंसिक वैल्यू देखा जाए तो काफ़ी ठीक ठाक पोजीशन पे एंट्री लेवल के लिए गुड है, कोई रेड फ्लैग नहीं है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, यदि फोरेकास्ट की बात की जाए इसका इस शेयर का, तो यहाँ पर देखिए टेन एनालिस्ट में से नाइन्टी परसेंट एनालिस्ट जो है इसको बाइंग की रेटिंग सजेस्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे फिनेंशियल्स देख लिया जाए तो फिनेंशियल्स में आपको क्या पॉजिटिव दिखता है इस शेयर में, इस शेयर में देखेगा आपको। देखिए यदि बात करें रेवेन्यू ग्रोथ का, तो इस शेयर का जो रेवेन्यू ग्रोथ, इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ देखा जाए तो 10.43% रहा है, जबकि इंडस्ट्री का एवरेज कितना है 9.29। तो नहीं, इंडस्ट्री को आउट परफॉर्म किया है। यहाँ पे नेट इनकम में भी आपको इंडस्ट्री को आउट परफॉर्म किया। नेट इनकम इनका 78.25% रहा है, जबकि इंडस्ट्री का एवरेज देखें 7.6%। यहाँ से 10 टाइम से ज़्यादा का नेट इनकम इनका इंडस्ट्री से है। और इन मार्केट शेयर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पाँच सालों में जो है इन्होंने मार्केट शेयर 22.07 से 22.51% किया है। और यदि 18 से लेकर 21 तक का इसका एक रेवेन्यू देखा जाए तो उसमें लगातार आपको बढ़ोतरी देखने को मिलती है। तो कंसिस्टेंट एक जो है रेवेन्यू में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। नेट इनकम इनका देखा जाए तो यहाँ पे नेट इनकम देखा जाए तो अभी जो है एक सौ सैंतालीस का चल रहा है, हंड्रेड फोर्टी सेवन करोड़ का चल रहा है, जबकि लास्ट ईयर एफ वाई ट्वेंटी में ये दो सौ छिहत्तर का था। ई पी एस देखा जाए तो आज के डेट में टू पॉइंट नाइन सेवन यानी एफ वाई ट्वेंटी वन का है, एफ वाई ट्वेंटी टू का डेटा अभी हम लोग देखेंगे। अब बात करें दोस्तों इसका किस क्षेत्र में काम करती है, तो आपका जैसा नाम है कि हेल्थ केयर लिमिटेड कंपनी है और हेल्थ केयर में ये काम करती है। और वहाँ देखा जाए तो इसका बिजनेस ओवरव्यू देखें दोस्तों तो इसके पास 27 hospitals हैं, क्लिनिक है 120। आपका ये जीसीसी का मतलब हो गया 13 जो है आपका जीसीसी मतलब गल्फ कंट्रीज में है, India में 14 है। तो सबसे ज़्यादा जो इनका रेवेन्यू आता है दोस्तों वो आता है गल्फ कंट्रीज से, और जो बाकी रिमेनिंग है वो आता है India से। तो यहाँ पर देखा जाए फार्मा pharmacies की बात की जाए 371 है, 114 जो है लैब्स हैं और सिक्स थर्टी टू टोटल फैसिलिटीज़ हैं इनके पास। और यहाँ पे बात किया जाए तो number of medical centres polyclinics in GCC, तो, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है इनका जो है नंबर ऑफ medical centres है कहाँ पे, गल्फ कंट्रीज में। और बात करें जो प्रेजेंस करती है सेवन कंट्रीज में, UAE, Saudi Arabia, Qatar, Oman, Bahrain, Jordan and India. तो ये सात कंट्रीज में इनका प्रेजेंस है, मल्टीनेशनल कंपनी है। और बात करें तो one of the largest private health care service provider है ऑपरेटिंग इन एशिया। तो एशिया में जीसीसी और India में ये सबसे बड़ा जो है largest private health care sector है। तो आपको यहाँ से ये चीज़ को समझ लेना होगा। और कैपेसिटी देखा जाए बेड का तो पाँच हज़ार से ज़्यादा है। पेशेंट विजिट देखा जाए 18.6 मिलियन जो है पेशेंट विजिट करते हैं। और वहीं पर Revenue देखें दोस्तों तो टोटल Revenue देखा जाए ten thousand two hundred fifty three crore का Revenue जनरेट होता है। और वहीं पे बात करें जीसीसी में 7,870 मतलब गल्फ कंट्री से, और दो हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ जो है India से इनका Revenue जनरेट होता है। और ह्यूमन रिसोर्स देखा जाए तो कितने डॉक्टर काम करते हैं तो देखिए बत्तीस सौ से ज़्यादा डॉक्टर हैं, सात हज़ार चार सौ से ज़्यादा आपके नर्सेस है। अदर स्टाफ देखा जाए ग्यारह हज़ार सात सौ लगभग बारह हज़ार के, और आउटसोर्स करते हैं तीन हज़ार तीन सौ तीन जो है। तो ये सारी चीज़ें हैं और बिजनेस ओवरव्यू आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों देखा जाए जो ज्योग्राफिकल फुटप्रिंट का, तो देखिए जैसे मैंने बताया कि India और जीसीसी कंट्री में ये जो है 70 percent revenue, seventy seven percent revenue जो आता है वो गल्फ कंट्री से आता है, 23 परसेंट India से आता है। और एफ वाई ट्वेंटी में ये देखा जाए तो एबिटा देखा जाए तो वो है 76 परसेंट जीसीसी का, India का 24 परसेंट India का बढ़ा है। यहाँ पे एबिटा देखा जाए pharmacies में तो यहाँ पर देखिए क्लिनिक से 26 परसेंट, फार्मेसी से 15 परसेंट और हॉस्पिटल से इनका जो Revenue एबिटा जो है 57 परसेंट का आ रहा है। तो ये चीज़ें हैं। और यूएई, ओमान और कतर और सऊदी में इस तरह के hospitals हैं जो कि यहाँ पिक्चर में दिख रहा है। और इंडियन हॉस्पिटल की बात किया जाए तो देखिए Kerala में, कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में इनका अच्छा प्रेजेंस है, मतलब साउथ India बेस्ड कंपनी है, साउथ India में प्रेजेंट प्रेजेंस रखती है। और यहाँ पे एस्टर पाइपलाइन प्रोजेक्ट देखा जाए तो आप एफ वाई ट्वेंटी फोर तक देखिए क्या क्या ये चीज़ें करने वाले हैं उसको भी देखना है। तो यहाँ पे देखिए एस्टर हॉस्पिटल बना रहे हैं शाहजहां में, मस्कट में बनाएंगे, दोहा कतर में बनाएंगे, एक्सपेंशन करेंगे कितना हंड्रेड वन ग्रीनफील्ड में यहाँ पे बेड का और हंड्रेड फोर्टी बेड और सिक्सटी एक्सपेंशन हॉस्पिटल का करने वाले हैं। Q I Q four twenty four में तो और Q one F Y twenty three में भी इनका एक्सपेंशन होना है। और ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको समझना चाहिए, आगे आने वाले समय में अच्छा जो है इनका ग्रोथ देखने को मिलेगा। यहीं पे ग्रोथ लास्ट फाइव ईयर में देखा जाए तो यहाँ पे आउट पेशेंट जो इनका बढ़ा है नाइन परसेंट के सी ए जी आर से, और इन पेशेंट देखा जाए तो बारह परसेंट के सी ए जी आर से बढ़ा है। और, और कैपेसिटी देखा जाए बेड का तो वो भी लगातार जो है एफ वाई सेवनटीन से ट्वेंटी टू तक देखा जाए तो लगातार इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो लगातार एक्सपेंशन ये कंपनी कर रही है और इंटीग्रेटेड health care provider है, एस्टर इकोसिस्टम है। और यहाँ पे बात करें डिजिटल हेल्थ में भी, मतलब आपको घर बैठे जो है आ, आ, कोई भी सलाह देना, ये सारी चीज़ें भी डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ये काम करती है कंपनी। और बात करें एस्टर लैब है और एस्टर के फार्मेसी देखा जाए India में तो ये चीज़ें जो है साउथ India में, मैक्सिमम साउथ India में तीन स्टेट में आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे बात कर ले दोस्तों, अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसका जो है रिजल्ट का, तो वहाँ पे देखने को मिलेगा क्या, तो यहाँ पे देखें दोस्तों तो क्वार्टर फोर में यदि देखा जाए तो इनका जो कॉन्सोलिडेटेड नेट प्रॉफिट है वो सर्ज हुआ है टू फोल्ड, यानी दो गुने से ज़्यादा को हुआ है, 246 करोड़ का जो है इनको तो प्रॉफिट हुआ है, ये चीज़ें देखना है। तो <clears throat> यहाँ पे health care provider had reported a net profit of 117 crore in January March period of 2021। तो जहां पे जनवरी में 117 का था, आज के डेट में 246 करोड़ का है। और रिवेन्यू ऑपरेशन यहाँ पे बढ़ा है 2728 करोड़ का, ये भी आउट परफॉर्म किया है 2391 करोड़ के मुकाबले। अब बात करें दो, इस, इसमें कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो है इनका 601 करोड़ का है एज कम्पेयर टू 178 करोड़ जो कि 2020-21 में हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो देखा जाए तो यहाँ पर देखिए दस हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ का, जो कि मैंने बताया अभी, और जो कि लास्ट ईयर हुआ था 8,608 करोड़ का। तो यहाँ पे लगातार आउट परफॉर्म कर रहा है और उनका प्रेजेंस जो मैंने बताया महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में अच्छा प्रेजेंस है। अब बात कर ले टेक्निकल चार्ट पे दोस्तों, तो यहाँ पे यदि टेक्निकल चार्ट देखें तो आज के डेट में ये गैप अप ओपनिंग किया था और यहाँ से आपको क्या करना चाहिए वो चीज़ें जो है चार्ट से हम लोग समझ लेते हैं। फंडामेंटल तो आपने समझ लिया। अब देखें दोस्तों यहाँ पे लास्ट ईयर से देखें तो एक प्राइस है 149 का, इसको एक मार्क कर लीजिए और इसी में मार्क कीजिए आप 170 के मार्क को, या क्लोजिंग बेसिस पे हम लोग हाईएस्ट क्लोजिंग बेसिस पे यहाँ मार्क करें 165 का ये जो मार्क है इसको मार्क कर लीजिए। तो इसको हम लोग मार्क करते हुए जाएंगे 100 ये जो 75 का, 75 का, तो ये देखिए 65 का, तो ये कहीं ना कहीं इसी लेवल पे आके लगातार देखिए यहाँ पे बॉटम बनाया था। तो बॉटम देखिए लो पॉइंट जहाँ छुआ था 158 का, ये आपका मार्च में हुआ था, और उसके बाद लो पॉइंट 162 का। तो आपको देखना होगा कि लो पॉइंट जो है ऊपर बढ़ा है और यहाँ पे देखिए कंसोलिडेशन था और इसी तरह का कंसोलिडेशन देखिए यहाँ पे देखने को मिला था और एक अच्छा यहाँ पे भी यानी मार्च 24 मार्च को एक अच्छा उछाल देखने को मिला था और हाईएस्ट देखा जाए तो 200 पे इसने जो है एक रेजिस्टेंस लिया था। तो अब बात कर ले एक सौ बानवे पे ये चल रहा है, 200 के आसपास, यानी ये एक सौ संतानवे से आज के डेट में ये नीचे आ चुका है। और यहीं पे बात किया जाए तो स्ट्रॉन्ग जो है यदि देखा जाए तो आपका जनवरी से, यानी ये देखा जाए तो ये देखिए जनवरी दिसंबर में भी यहाँ पे यानी दो सौ, एक सौ अंठानवे, एक सौ तिरानवे पे ये क्या कर रहा था, यहाँ पे भी आपको रेजिस्टेंस ले रहा था और यहाँ पे भी यही है 200 के आसपास ये रेजिस्टेंस ले रहा है। तो 190 का जो प्राइस है दोस्तों वहाँ पे आपको क्या करना है, अभी यदि आपको पोजीशन बनाना है तो आज का जो गैप अप ओपनिंग जहाँ पे किया था 186 का, उसको एक आप क्या कर सकते हैं स्टॉप लॉस लेके इसमें खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन स्टॉप लॉस आपका यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होना चाहिए। यदि ये स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो आपको वेट करना चाहिए कि 200 के ऊपर क्लोजिंग दे तो आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। अब 200 के ऊपर क्लोजिंग देने का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे भी क्या है, 200 के ऊपर क्लोजिंग देता है दोस्तों, तो यहाँ से आपको जो प्राइस मिलेगा वो कहीं ना कहीं आपको देखिए पहला प्राइस जो दिखता है वो है 205 का, ये 205 निकल जाता है या इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो नेक्स्ट टारगेट जो मिलेगा वो 213 के आसपास मिलेगा। तो मतलब अभी जो पोजीशन बनाएंगे तो 213 के आसपास का और 200 का जो है 205 का फिर क्या करेंगे आप स्टॉप लॉस लेंगे और इसमें आने वाले समय में आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और ऐसा मैं क्यों कर, देखिए यदि इनका सबसे बड़ा ज़्यादा Revenue 77% कहाँ से आता है, आपका गल्फ कंट्रीज में, और जो ऑयल के प्राइसेस है वो ऑल टाइम हाई पे अभी चल रहे हैं और काफ़ी अच्छा मुनाफा जो है आपको गल्फ कंट्रीज को हो रहा है। तो वहाँ पे जो हेल्थ केयर पे खर्चा है वो वहाँ के जो गवर्नमेंट है ज़्यादा खर्चा कर रही है, तो ये कंपेयर टू India, तो ये चीज़ें आपको देखनी होगी। और ये पहले क्या था, क्रूड ऑयल के प्राइसेस बहुत नीचे थे, जैसे कि प्रॉफिट वहाँ पे कम हो रहा था, तो कहीं ना कहीं वो हेल्थ केयर पे एक्सपेंडिचर जो है गवर्नमेंट का वो कम करता है। तो अभी का सिनारियो बेस्ट है, यहाँ पे गल्फ कंट्रीज में काम करने वाली कंपनी को आप देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी जो मुझे बताना था आपको। कैसा लगा ये वीडियो मुझे बताइएगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।